सो गाइज़, आज के इस वीडियो में मैं आपको टूर कराऊंगा अपने सस्ते बजट वाले YouTube setup का। तो जो कि मैंने ये पीछे आप जो रूम देख पा रहे हो, ये दरवाजे के पीछे मेरा सेटअप है। कैसे मैंने उसे तैयार किया है पूरी डिटेल बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सो गाइज़, जब हम एंटर करते हैं तो कुछ ऐसा दिखता है हमारा सेटअप। सब यहाँ पे जुगाड़ से हो रखा है, सब कुछ देखेंगे वन बाय वन, और कितने बजट में मैंने तैयार कर रखा है इसको भी बताऊंगा। ये खाली रूम ऐसे ही स्टोर रूम की तरह फ्री पड़ा हुआ था। छत के टॉप पे ये रूम है जिसको मैंने अपने अकॉर्डिंग बंद कर रखा है। तो लाइट्स पहले ऑन कर लेते हैं, फिर क्लियरली हम देख पाएंगे कि स्टूडियो में कैसे कर रखा है। आप देखोगे कि लाइट ऑन करते हुए क्या इफेक्ट मिलता है हमें। ये मैंने ऑन कर दिया तो कुछ ऐसा लाइट मिल जाती है हमें, लाइटिंग आप देख पाओगे। तो ये मेरा छोटा सा सेटअप है। ये मेरा पीसी है, काफ़ी धांसू मशीन है, लेनोवो का लीजन 5। और ये मेरा जेब्रॉनिक्स ट्रांसफार्मर वाला कीबोर्ड है, गेमिंग में मज़ा आ जाएगा आप यूज़ करोगे तो। और ये एक चीज़ काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ये पीछे आप नाम देख पा रहे होगे, ये स्टिकर मैंने ये सिंपली मैंने काफ़ी बजट में तैयार किया है। इसका डिज़ाइन किया इसका, उसके बाद मैंने इसको प्रिंट आउट निकलवा लिया A4 sheet पे। आप देख पाओगे ये A4 sheet है, ये एक साइज़ देख पा रहे हो आप, ये A4 sheet है। इसको मैंने A4 sheet से प्रिंट आउट निकलवाने के बाद एक ब्लैक चार्ट है, ये आप देख पाओगे, ब्लैक चार्ट पे मैंने इसको पेस्ट कर दिया और पेस्ट करने के बाद डबल साइडेड टेप लेके मैंने इसको लगा रखा है। तो जिससे मैंने ये बिल्कुल बजट में अपना स्टूडियो, अपने चैनल का नाम भी अपने बना रखा है। उसके बाद आप कुछ छोटी छोटी चीज़, जैसे ये लाइट हुड आप देख पा रहे हो, तो इसके लिए भी मैंने बिल्कुल बजट में ही काम किया है। 10 रुपये का ये होल्डर ले रखा है, 10 रुपये में ये हुड ले रखा है, और ये 30 रुपये का ये बल्ब, ये पूरा लुक दे दिया। और 5 रुपये गज़ के हिसाब से ये वायर ले रखी है। और इसको लटकाने के लिए ये भाई हैंगिंग कोई ऊपर मेरे ऑप्शन तो था नहीं, तो ये मैंने रस्सी से दोनों साइड, दोनों दरवाजे, दोनों साइड मेरे को डोर मिल जाते हैं, तो दोनों दरवाज़ों पे मैंने एक रस्सी बांध रखी है जिस पे से ये मैंने लाइट को हैंग कर रखा है।
और ये चेयर घर में थी, उठा लिया भैया, कब्ज़ा कर लिया मैंने। और ये Tripod, गोरिल्ला पॉड, ये मेरा, ये गोरिल्ला पॉड मैंने लिया था अप्रॉक्स 350 रुपये में। एंड ये सिस्टम मेरे पास था ही पहले से। कीबोर्ड मैंने यहाँ लिया है, इसका भी वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, इसका भी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। ये इसकी अनबॉक्सिंग मैंने करी है। ये मेरे को अप्रॉक्स 1200 का मिला था। और ये मेरा लीजन का माउस है, जो कि मैंने जब लैपटॉप लिया था तो मुझे उसके साथ में ही मिला था। इसका भी अनबॉक्सिंग वीडियो मैं दिखा दूंगा। और ये मेरा अनबॉक्सिंग के लिए मेरा नाइफ़ है, स्टेनलेस स्टील का ये नाइफ़ है। तो इससे मैं अनबॉक्सिंग करता हूँ। ये मेरे पास मॉन्स्टर है भैया, वाकई ये मॉन्स्टर ही है। तो ये, और ये मेरा है कोडैक का Tripod, जहाँ पे मैं अपने फ़ोन को माउंट करता हूँ और यहाँ से वीडियो रख के यहाँ पे शूट करता हूँ। तो कुछ ऐसा दिखता है। और ये लाइटिंग के लिए मैंने ये दो ट्यूबलाइट है, इसको परचेज़ कर रखी है। और इसको भैया जुगाड़ से खड़ा कर रखा है, देख लो अब क्या क्या करना पड़ रहा है। छोटा सा गमला लिया, उसमें डाला मैंने कुछ बालू डाल रखे हैं, और ये एक दो स्टिक थी उस पर बांध के मैंने खड़ा कर दिया। अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करता रहता हूँ, जितना ज़रूरत होती है उसको स्लाइड करता रहता हूँ अब अपने अकॉर्डिंग। एक तो मेरी ये ट्यूबलाइट हो गई, एक ये वो पीछे वाली, तो वो वाली मेरी है जो वाइट लाइट है, और ये वाली जो है ये मेरी वार्म लाइट है। तो मैंने रिव्यू में देखा था कि वार्म लाइट पे थोड़ा वीडियो क्वालिटी क्या है कि वो थोड़ी अच्छी हो जाती है, तो इसलिए मैंने कॉम्बिनेशन ले लिया, जिसको मैंने 200 रुपये में अप्रॉक्स परचेज़ किया था, एक सेट ऑफलाइन मार्केट से ही परचेज़ किया था। और बाकी सब मेरे पास ऑलरेडी था, तो इसकी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं। अगर आपके पास पीसी ना हो तो कोई बहुत टेंशन की बात नहीं है, आपके पास स्मार्टफोन तो सबके पास होता ही है, आप स्मार्टफोन से एडिटिंग कर सकते हो, शूट कर सकते हो। मैं तो अपने स्मार्टफोन से ही शूट करता हूँ। Redmi Note 8 Pro है मेरे पास, मैं उसी से वीडियो शूट करता हूँ। तो अभी तक तो यही है, सब कुछ बजट में है, कुछ ज़्यादा ख़ास पैसे मैंने इन्वेस्ट नहीं किए। आगे बाकी करते रहेंगे, देखते हैं क्या होता है।
और एक चीज़, ये background effect के लिए मैंने ये लाइटिंग जो लगा रखी है, ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ की थी अप्रॉक्स 500 में, फ्लिपकार्ट से दोनों सेट मिला था। जिसकी अनबॉक्सिंग मैंने कर रखी है, वीडियो आपको मिल जाएगा। ये इसका रिमोट है, इसका रिमोट कंट्रोल है, कुछ ऐसे मेनूज मिल जाते हैं, बहुत सारे ऑप्शन इसके रिमोट में मिली। इसका अनबॉक्सिंग वीडियो मैंने बना रखा है, इसके मोड्स आप अपने अकॉर्डिंग कंट्रोल कर सकते हो और अच्छा इफेक्ट दे सकता है। अब भैया ऑडियो के लिए काम करना है तो ऑडियो के लिए क्या करोगे? ऑडियो के लिए भैया वही जो पूरी दुनिया बोलती है, पूरा यूट्यूब चीख चीख के बोलता है, वही जो बोया का BY-M1, जिसको मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था अमेज़ोन से। इसका भी वीडियो मैं बना दूंगा, अनबॉक्सिंग वीडियोस में डाल दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो भैया।
ये बोया का, जिससे अभी मैं ऑडियो अपनी शूट कर रहा हूँ, जिसको मैं अभी अपने फ़ोन पे कनेक्ट कर रहा हूँ। जो मेरी वॉइस आप सुन रहे हो ये मेरे बोया के माइक से है, ये मैंने अभी कनेक्ट कर रखा है इसलिए पूरा दिखा नहीं सकता।
सो भैया बता दें प्राइस, तो ये मैंने स्टिकर जहाँ आप ऑनलाइन देखोगे तो 200-400 रुपये में इतना बड़ा सा स्टिकर आता है। ये मैंने मात्र 50 रुपये मान लो, मैक्सिमम 50 रुपये में मैंने ये तैयार कर दिया जुगाड़ लगा के। और ये लाइट का बताऊं बजट तो इसका अप्रॉक्स एक लाइट समझो 10 रुपये का, ये 10 रुपये का हुड, 30 रुपये की बल्ब यानी 50 रुपये, और 10 रुपये का वायर भी मान लो तो 60 रुपये। तो 60 रुपये के बजाय ये 150 रुपये में ये हो गया और 50 रुपये में ये लाइट अपने अकॉर्डिंग ज़रूरत है, लेकिन भैया ऑडियो के लिए काम करना पड़ेगा तो माइक लेना पड़ेगा। तो माइक के लिए वही बोया का BYM1, link description में दे दूँगा, अमेज़ोन से परचेज़ करना। और रिटेलर आप देख लेना, अपारियो रिटेलर से ही लेना, अपारियो एक ट्रस्टेबल है। बाकी मैंने फ़्लिपकार्ट से काफ़ी ऑर्डर किया था, सारे माइक फेक थे। उसके बॉक्स पे जो बारकोड होता है उसको आपको स्कैन करना पड़ेगा, आपको बोया की जो वेबसाइट ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से टैली करना पड़ेगा। आप लेने के बाद गलती मत कर देना कि लेने के बाद आप सीधा यूज़ करो उसके बाद कुछ नहीं। पहले आप अगर बोया का माइक परचेज़ करो तो उसका बारकोड को वहाँ से टैली बोया की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से टैली कराओ कि क्या आपका प्रोडक्ट जो है जेन्युइन है। तो ये लैपटॉप आपके पास नहीं है तो आप अपने स्मार्टफोन से यूज़ कर सकते हो। मैं अपने स्मार्टफोन से वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो वीडियो आप देख पा रहे हो ये मेरे Redmi Note 8 Pro से शूट हो रहा है।
और एडिटिंग मैं इस मशीन में कर ही लेता हूँ। तो ये था मेरा सस्ता बजट वाला स्टूडियो। तो कुछ ऐसा था मेरा सेटअप। और ये नीचे मेरा ये मैंने वायरिंग कर रखी है, ये मेरे स्पीकर्स हैं, FND का स्पीकर है। ये मैं कभी कभी मूड में होता हूँ तो इसको भी चला लेता हूँ। सो गाइज़ I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप ये सोचते हो कि भैया मेरे पास जगह नहीं है, मेरा बजट नहीं है, मैं अपना स्टूडियो कैसे बनाऊँ, तो भैया तरीका सबका होता है, बस करने वाला होना चाहिए। आप जुगाड़ लगाओ, आप भी ऐसे ही 1000 रुपये, 500, 1000 रुपये लगा के अपना स्टूडियो बना के अपना जो YouTube का चैनल है स्टार्ट कर सकते हो। जो आप अगर चाहते हो, आप इस वजह से रुके हुए हो भैया मेरे पास जगह नहीं है, मेरे पास स्टूडियो नहीं है, मेरा सेटअप नहीं है, तो आप बजट में स्टार्ट कर लो। करते करते धीमे धीमे हो जाता है। पहले आप इनिशिएट तो करो, आप स्टार्ट तो करो, बाकी तो हो ही जाएगा।
तो ऐसा कुछ था मेरा सेटअप। I hope कि आपको अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.